Hello everyone, my name is Milap Gupta and you are watching me on my YouTube channel MG EDUTAINMENT. दोस्तों आज का ये वीडियो NIOS के 10th एंड 12th क्लास के स्टूडेंट्स के लिए है जिन लोगों का नवंबर में 12 तारीख से एग्जाम स्टार्ट है, राइट। तो आप लोग बहुत बेसब्री से अपने एग्जाम्स की तैयारी में लगे हुए हैं, मैं जानता हूँ इस बात को। यहाँ पर मैं दो मिनट एक बात करना चाहता हूँ उन बच्चों से जो बच्चे कैंसिलेशन को लेकर बहुत दिनों से NIOS Board से कुछ आंसर्स लेना चाहते थे कि उनके कैंसिलेशन को लेकर NIOS Board कोई ना कोई रिप्लाई करे। यहाँ पर मैं एक छोटी सी बात और बताना चाहता हूँ कि कैंसिलेशन को लेकर जो बच्चे भी NIOS Board से लड़ रहे थे, फाइट चल रही थी उनकी कि NIOS Board उनको रिप्लाई करे, तो मैं आपको बता दूं तो जो आंकड़े हमने कलेक्ट किए थे उसके हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट थे जो लोग चाहते थे कि उनके एग्जाम्स लिए जाएं और वो भी अक्टूबर मंथ में लिए जाएं, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने NIOS Board में कॉल किया है और उनको कॉल करके ये पूछा है कि उनके एग्जाम्स कब होंगे, उनका हॉल टिकट कब आएगा, एडमिट कार्ड कब आएगा, you know these kind of questions जो कि नहीं पूछने चाहिए थे वो वहाँ पूछे गए थे, जिसकी वजह से फाइंड आउट हुआ है, जिसकी वजह से ये फाइनल हुआ कि NIOS Board ने आप लोगों का हॉल टिकट भी रिलीज़ किया टाइम पर, राइट। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कैंसिलेशन को लेकर जो भी हमारा फाइट चल रहा था, जो भी हमारा स्ट्रेटेजी था, वो स्ट्रेटेजी कहीं ना कहीं अभी काम नहीं कर पाया। रीज़न उसका छोटा सा है कि बच्चों की जो स्ट्रेंथ थी, यानी कि जो यूनिटी थी बच्चों की, वो नहीं बन पाई और यूनिटी ना बनने की वजह से NIOS Board ने फाइनली डिसीजन लिया कि आप लोगों के एग्जाम्स कंडक्ट कराए जाएं। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो चाहते थे कि उनके एग्जाम्स ना हो, लेकिन एक बहुत बड़ा हुजूम बच्चों का वो भी था जो ये चाहते थे कि उनके एग्जाम्स ले लिए जाएं, बिल्कुल टाइम पे ले लिए जाएं। तो दोस्तों इस वजह से कैंसिलेशन को लेकर बच्चों की तरफ से बहुत बड़ा रिस्पॉन्स नहीं आ पाया और जिसकी वजह से NIOS Board ने ये आइडिया लगाया कि उन बच्चों के मुकाबले जो बच्चे चाहते हैं कैंसिल हो जाए, उन बच्चों की ज़्यादा तादाद थी जो बच्चे ये चाहते थे कि उनके एग्जाम्स बिल्कुल टाइम पे फटाफट कंडक्ट करा लिए जाएं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कुछ ऐसी स्ट्रेटेजी भी है जिनको हम फॉलो करेंगे तो हम आसानी से पास हो सकते हैं। यस दोस्तों, अभी भी टाइम है आपके पास, आप चाहें तो स्टडी करके पास हो सकते हैं। ये वीडियो स्पेशली मैंने उन बच्चों की मदद करने के लिए बनाया है जिन बच्चों के पास अब सच में टाइम नहीं है और वो NIOS Board में एग्जाम इस बार ज़रूर देंगे और वो कैसे पास होंगे उसको लेकर मैंने ये वीडियो बनाया है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, आपको मैं कुछ ऐसे टिप्स बताऊंगा, कुछ ऐसे ट्रिक्स बताऊंगा जिससे आप आसानी से पास कर सकते हैं, राइट। तो शुरू करते हैं। देखिए, November Exam 2021 NIOS के 10th और 12th क्लास के दोनों स्टूडेंट्स के लिए ये स्ट्रेटेजी है। इस स्ट्रेटेजी को आप फॉलो करेंगे तो आप आराम से पास हो सकते हैं, राइट। तो अब यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ आपको करना क्या है। 10 days strategy to get passing marks. अब ये 10 डेज स्ट्रेटेजी होती क्या है, देखिए अगर आपने अपनी मेहनत को गलत जगह पे लगाया ना तो आपको रिजल्ट नहीं आएगा। आपको मेहनत करनी है और सही जगह पे उसको यूटिलाइज करना है, only then you will get definitely you know good result. तो क्या करना है उसके लिए मैं आपको बताता हूँ। Study only relevant questions.
ऐसे क्वेश्चंस को स्टडी कीजिए जिनके आंसर्स हों और साथ में वो रेलेवेंट भी हों। रेलेवेंट मतलब वही क्वेश्चंस होने चाहिए जो आपको इस वक्त सही टाइम पे पढ़ने चाहिए। तो अब एक सवाल आता है हर बच्चे के मन में कि सर आपने बता तो दिया रेलेवेंट क्वेश्चंस होने चाहिए, लेकिन ये मिलेंगे कहाँ? मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा, राइट। अब क्वेश्चन करते हैं नंबर टू का, रिवाइज पास्ट क्वेश्चन आंसर्स। आपने देखा होगा बहुत सारी वीडियोस ऐसी बनी है जिसमें बच्चों को ये बताया गया है कि पास्ट क्वेश्चंस, तीन साल पुराने क्वेश्चन पेपर या चार साल वाले पुराने क्वेश्चन पेपर्स हैं, उनको आप केवल स्टडी कर लीजिए या उनको आप केवल सॉल्व कर लीजिए, तो उससे आपको फाइनली एक पैटर्न पता चल जाएगा और आप आराम से एग्जाम्स में पास हो पाते हैं या हो सकते हैं। आइडिया ठीक है, लेकिन 100% है ये मैं ये मैं नहीं कह सकता। कारण बताता हूँ। देखिए, पास्ट तीन साल के क्वेश्चन अगर आप स्टडी कर लेते हैं तो क्या गारंटी है वो तीन साल के जो क्वेश्चंस आप पढ़ के जाएंगे वही सेम क्वेश्चंस रिपीट होंगे इस साल में? ऐसा नहीं है। आपको करना क्या है मैं आपको बताता हूं। ये बात सही तो है लेकिन ये आधी अधूरी है। रिवाइज पास्ट क्वेश्चन आंसर्स ये बात तो ठीक है, लेकिन डिफरेंट पैटर्न के साथ आपको उसे पढ़ना है, तब आप क्लियर कर पाओगे। यानी कि अगर किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक पे एक क्वेश्चन आ चुका है, दूसरे साल भी उस टॉपिक पे आ चुका है, तीसरे साल भी आ चुका है, तो चौथे साल हो सकता है कि टॉपिक तो उसी मुद्दे पर हो लेकिन क्वेश्चन को घुमा के दिया हो, यानी कि डिफरेंट टाइप में दिया हो। तो दोस्तों इस तरह की स्टडी अगर आप करते हैं तो मैं गारंटी देता हूं आप पास हो सकते हैं। यानी कि आपको रिवाइज करने हैं पास्ट क्वेश्चन आंसर्स, लेकिन वो डिफरेंट स्ट्रेटेजी के साथ डिफरेंट पैटर्न के क्वेश्चंस होने चाहिए। टॉपिक वही होना चाहिए लेकिन पैटर्न डिफरेंट होना चाहिए, तभी आप क्वेश्चन को अटेंड कर पाएंगे जो इस बार आने वाला है, राइट। कहां मिलेगा ये, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। अब तीसरे पॉइंट की तरफ चलते हैं। देखिए, नो बुक्स, बच्चे तो कहते हैं उनको किताबें मिली ही नहीं, तो मैं हमें कहता हूं कि पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, अब टाइम नहीं है, अब आप कोई बुक नहीं पढ़ सकते, नो गाइड्स, कोई गाइड को हाथ मत लगाना, क्योंकि जब आप बड़ी मोटी किताब को पढ़ेंगे उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, जितनी मोटी गाइड होगी उसमें विस्तार से उस चैप्टर के बारे में बता रखा होता है। उसमें कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी होते हैं जो रेलेवेंट हैं, इंपॉर्टेंट हैं, नेसेसरी हैं, लेकिन कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी होते हैं जो अननेसेसरीली उसके अंदर दिए हुए हैं। यानी कि ये स्ट्रेटेजी तब काम करती है जब आप बिल्कुल शुरू से स्टार्ट कर रहे हो, राइट। ये कोई हाई लेवल की आपको स्टडी करनी है, लेकिन यहां पर हमने क्या बोला, ओनली पासिंग मार्क्स। अगर ये स्ट्रेटेजी फॉलो करनी है तो आप पूरी गाइड लेके मत बैठिए, आप ये बुक्स लेके, मोटी मोटी बुक्स लेके मत बैठिएगा NIOS की, अगर आपके पास आई भी हुई हो तो। आपको क्या करना है, ओनली अ फ्यू क्वेश्चंस, मतलब what are those questions which are about to come in this exam. ऐसे कौन से क्वेश्चंस हैं जो बहुत ज़्यादा रेलेवेंट है, सिर्फ उनको मात्र स्टडी करने से आप आराम से पास हो सकते हैं। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और जिन बच्चों ने बुक से या गाइड से पढ़ना शुरू कर भी दिया है पिछले एक महीने डेढ़ महीने से, जो पढ़ भी रहे हैं, तो भी मैं आपको बता दूं, आपको ये सोचने की ज़रूरत है कि क्या जो क्वेश्चंस आप पढ़ रहे हैं क्या वो क्वेश्चंस पक्का आपके एग्जाम्स में आएंगे, या आप एक डाउट में है कि मैं इस क्वेश्चन को करता हूं तो कहीं ये वाला क्वेश्चन आ जाए, और अगर इस तरह का डाउट आपके मन में है तो आपको बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत है। यहाँ पर आपको केवल वो क्वेश्चंस चाहिए जो क्वेश्चंस के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि इस बार एग्जाम्स में आए, पिछले तीन साल या चार साल में वो रिपीट ना हुए हों। ध्यान रखना, वो रिपीट ना हुए हों। रिपीट होते हैं रिपीट होते हैं लेकिन उनका पैटर्न चेंज हो जाता है, ये ध्यान रखना, same as it is questions नहीं आते। और आप लोग अगर उनको रिवाइज करेंगे तो वो एज it is ही पढ़ रहे होंगे, तो वो Questions कैसे मिलेंगे आपको जिनके पैटर्न चेंज हो और उसी टॉपिक पे हो और आप आराम से उन्हें पढ़ भी लो और बहुत ईजी लैंग्वेज में हो, आंसर के साथ हो। कहाँ मिलेंगे बताऊंगा इस वीडियो के एंड में। अब एक बात और सबसे इंपॉर्टेंट बात, believe in you, you are genius. एक बात ध्यान रखना दोस्तों, अगर आपको खुद पे बिलीव नहीं है तो आप पास नहीं कर पाओगे, चाहे आप कितना भी पढ़ लो, लेकिन अगर आपको खुद पे विश्वास नहीं है, अगर आपको ये नहीं पता है कि you are genius, तब तक आप ग्रेट मार्क्स नहीं ला सकते, आप पासिंग मार्क्स भी नहीं ला पाओगे। इसीलिए अपने ऊपर विश्वास बनाइए, आप एक फेथ बनाइए अपने अंदर कि yes I can do that, I can do this this year, और आप वो कर जाओगे। अब मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि कुछ ऐसे टीचर्स हैं जिन्होंने मिलकर कुछ ऐसे पीडीएफ्स तैयार किए हैं, ऐसी बुक से पीडीएफ तैयार किए हैं जिन बुक के अंदर ऑलमोस्ट वही Questions दे रखे होते हैं जो पैटर्न चेंज होकर होते हैं, यानी कि टॉपिक सेम होता है बट पैटर्न चेंज होता है, और बहुत 99.9% चांसेस होते हैं कि वही Questions आपके इस बार एग्जाम्स में आएंगे। और हर साल बच्चे उसी बुक को उसी पीडीएफ से STUDY करके बहुत अच्छे नंबर लेके आते हैं। तो दोस्तों आपको वो पीडीएफ की ज़रूरत है, ऊपर कॉन्टैक्ट नंबर है, उस नंबर पे call karein और तुरंत वो पीडीएफ लें और उससे STUDY करें। मैं गारंटी देता हूं आप लोग सब बच्चे पास हो जाओगे। बेस्ट ऑफ लक मेरी तरफ से आप लोगों के लिए। अगर आप इन पीडीएफ से STUDY करते हैं आप लोग बहुत अच्छे नंबर लेके भी आ सकते हैं। और टाइम अभी भी है, अगर आपका पहला पेपर जिस डेट को होता है तो उसका अगला पेपर में आपको गैप मिलता है, और अगर आज से काउंट करें तो आपका जो लास्ट पेपर होगा उसमें आपको बहुत सारा टाइम है पढ़ने के लिए। इसलिए don't panic, अपने प्रेशर को कम कीजिए, अपने माइंड को बिल्कुल हल्का कीजिए, रिलैक्स कीजिए और जल्दी से लीजिए ये पीडीएफ और इनसे STUDY करना शुरू कीजिए। मैं गारंटी देता हूँ आप लोग बहुत अच्छे नंबर लेके आओगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट Questions हैं ये, वही Questions हैं जो बार-बार रिपीट तो हुए हैं लेकिन रेलेवेंट इसलिए है क्योंकि इनके पैटर्न चेंज करके इनको दिया जा रहा है आपको, तो इसलिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। अगर आपने STUDY कर रखा है, अगर आपने प्रेपरेशन कर रखी है, फिर भी आप इससे लेकर आप एक इवेल्युएशन कर सकते हैं कि आपकी तैयारी कितनी है, क्या ये Questions आपको आते हैं। अगर आपको ये Questions आते हैं तो then it is okay for you कि हाँ आप रेडी हैं। बट कुछ ऐसे Questions भी हो सकते हैं जो आपके इन क्वेश्चन से बिल्कुल डिफरेंट हो, और जैसे ही आप उस पीडीएफ में उन Questions को देखेंगे तो आपको लगेगा यार इंपॉर्टेंट तो बहुत है लेकिन मेरे को इसका आंसर तो नहीं पता। और अगर ऐसी सिचुएशन बनती है तो दोस्तों आपको ये पीडीएफ तुरंत लेने चाहिए। इसीलिए मैं आपको बताना चाहता हूं ओनली रेलेवेंट Questions आपको STUDY करने हैं, टाइम बहुत कम है। आपको पास्ट क्वेश्चन आंसर्स तो चाहिए लेकिन सेम एज it is नहीं चाहिए, आपको डिफरेंट पैटर्न के साथ चाहिए। यहाँ पर कोई बुक और कोई गाइड लेने की जरूरत नहीं है, अभी सिर्फ अ फ्यू Questions आप लीजिए पीडीएफ में और आप उनसे STUDY कीजिए, आप आराम से पास हो जाएंगे। ये हेल्प मैं आप लोगों की करने के लिए तैयार हूँ। और सबसे बड़ी बात, खुद पर विश्वास करिए, राइट दोस्तों। वीडियो मैंने बनाया स्पेशली उन्हीं बच्चों के लिए जो बच्चे जिनके पास, जिनको ऐसा फील होता है उनके पास टाइम बहुत कम है और वो अपने एग्जाम्स में कैसे ना कैसे somehow they want to get pass marks, right. तो आराम से आपको मिल जाएंगे, ऊपर कॉन्टैक्ट नंबर है, call कीजिए, व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए, आपको पीडीएफ्स आपके रेडी हैं, तैयार हैं, मिल जाएंगे आपको। मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए। Thank you very much and have a good.